नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 9 जनवरी बड़ा रविवार, सूर्य को जल देते समय लोटे में डाल लें ये एक चीज, सात पुश्ते तक करेगी राज, गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता। दोस्तों, सूर्य को सर्वती साक्षी भूतम कहा गया है। सब कुछ देखने और सुनने वाले देव सूर्य जो कि प्रत्यक्ष देव हैं और उनको नित्य दिन जल अर्पित किया जाता है, उनकी पूजा की जाती है। रविवार के दिन सूर्यदेव को समर्पित है, लेकिन सूर्य को अगर जल देते समय कुछ विशेष वस्तु जल वाले लोटे में डाल के अर्पित की जाए तो हमारी शीघ्र मनोकामनाएँ सूर्यदेव पूरी कर देते हैं। लेकिन सूर्यदेव को जल अर्पित करने का विशेष विधान भी है। धार्मिक दृष्टि से तो हम सूर्य को जल देते ही हैं, लेकिन इसके फायदे भी बहुत होते हैं। आज हम आपके साथ बहुत सारी बातें करेंगे। देखिए, सूर्य जो पिता के कारक हैं, मान सम्मान के कारक हैं, आत्मा के कारक हैं और सरकारी नौकरी के कारक हैं। सूर्य सुख समृद्धि देने वाले ग्रह माने जाते हैं। समाज में मान सम्मान राजसी ग्रह माने जाते हैं। रविवार के दिन सबसे प्रिय दिन माना जाता है सूर्यदेव को। और अगर सूर्यदेव को जल आप सही तरीके से अर्पित करें तो विशेष लाभ होता है। कुंडली के सारे दोष समाप्त हो जाते हैं। सूर्य का दिन रविवार और रविवार के दिन अगर विशेष वस्तु का दान करें तो आपके जीवन के कष्ट कम होते हैं। जैसे कि रविवार के दिन अगर आप एक रोटी में थोड़ा सा गुड़ डाल के अगर गाय को खिलाएँ तो विशेष लाभ होता है। सूर्यदेव की जो लोग पूजा करते हैं रविवार के दिन, उनके जीवन में शत्रु विरोधी उन्हें ज्यादा परेशान नहीं करते, क्योंकि वो शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर लेते हैं। और सूर्यदेव की पूजा से भाग्य में राजयोग बनता है, धनयोग बनता है। तो अगर आप सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं तो कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। एक बात तो सबसे पहले जान लें कि सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय हमेशा तांबे का लोटा ही यूज करें। आप यानी कि जैसे कि बहुत सारे लोग प्लास्टिक का या फिर आप स्टील का यूज करते हैं, तो भूल कर भी ना करें। आप कोशिश करिए कि तांबे का लोटा हो या फिर पीतल का लोटा हो। सूर्य को जब आप जल अर्पित कीजिएगा तो उसके विशेष प्रयोग होते हैं, विशेष तरीके होते हैं। सबसे पहले तो सूर्योदय से पहले आप उठ जाइए, फिर स्नान वगैरह करके इसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण कर लें। सूर्य उदय हो ही रहा हो तभी आपको, यानी कि जब लालिमा दिख रही हो तो सूर्यदेव को जल दे दें तो अच्छा रहता है। अब एक बर्तन में आप जल ले लें नहा धोकर। जल में थोड़ी सी आप यानी कि मिश्री डाल लें। सूर्य को मीठा जल चढ़ाने से विशेष लाभ होता है। कुंडली में अशुभ प्रभावों से मुक्ति मिलती है और जीवन में मान सम्मान की प्राप्ति होती है। मंगल के दोष भी कम होते हैं। इसलिए कोशिश करिएगा कि रविवार के दिन जब आप सूर्यदेव को जल अर्पित करिएगा तो जल वाले लोटे में थोड़ी सी मिश्री, मिश्री ना हो तो थोड़ी सी शक्कर भी डाल के आप अर्पित कर सकते हैं, तो दोष दूर हो जाएगा, रक्त संबंधी समस्याएँ दूर हो जाएँगी। अगर आप चाहते हैं कि जीवन में खूब मान सम्मान यश बढ़ा रहे तो रविवार के दिन बरगद का पत्ता ले ले, उस पर हल्दी से स्वास्तिक बना ले और सूर्यदेव को आप धूप में बाहर रख दें और धूप, धूप अगरबत्ती दिखाएँ, फिर अपने घर में सुरक्षित रख लें तो आपके जीवन की धन की समस्याएँ दूर होगी।
सूर्योदय को अर्घ देते समय कुछ विशेष मंत्रों का भी जाप करें, जैसे कि ओम आदित्याय नमः, इस मंत्र का विशेष रूप से जाप करें। रविवार के दिन सूर्य को जल अर्पित करने का विशेष विधान है और इस मंत्र को जाप करके फिर आप जल अर्पित करें। जल में आप, यानी कि जब आप सूर्योदय को जल अर्पित कीजिएगा तो आप जल वाले लोटे में काला तिल डाल के जल अर्पित करिएगा सूर्योदय को। फिर देखिएगा कैसे लाभ होता है। सात पुश्ते तक करेगी राज, सात पुश्ते तक धन की कमी नहीं होगी। जल वाले लोटे में आप थोड़ी सी हल्दी डाल के सूर्योदय को अगर आप रविवार के दिन जल अर्पित करें तो गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता, गरीबी कोसों दूर चली जाएगी। कोशिश करिएगा कि हल्दी और काला तिल जल वाले लोटे में डाल के ही सूर्योदय को अर्पित करिएगा, लेकिन आप अलग अलग यानी जल में अर्पित करके ही आप दीजिएगा और सात बार परिक्रमा करने की कोशिश करिएगा। पौराणिक कथाओं में सूर्य उपासना का विशेष महत्व है। रविवार के दिन आपका इससे यश बढ़ेगा, कीर्ति बढ़ेगी, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, मन भी काफी मजबूत होते हैं। शीघ्र धन प्राप्ति के लिए सूर्य को जल देते समय जल वाले लोटे में एक ग्यारह लाल मिर्च के दाने डाल के सूर्य को जल अर्पित करें, शीघ्र धन की प्राप्ति होती है। या फिर आप चाहें तो आप लाल पुष्प डाल के सूर्योदय को जल अर्पित करें, या फिर आप लाल सिंदूर डाल के सूर्योदय को जल अर्पित करें तो आने वाली कई पीढ़ियों तक धन की कमी नहीं होती है, गरीबी भूल जाती है घर का रास्ता, तो विशेष रूप से लाभ होता है। सूर्योदय को आप चाहें तो काला तिल या हल्दी भी डाल के दें तो विशेष लाभ होता है। तो दोस्तों इनमें से कोई भी एक चीज सूर्योदय को डाल के रविवार के दिन जल अर्पित किया जाए तो विशेष लाभ होता है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय सूर्य।